VK News Madhya Pradesh Chhattisgarh. दिल बोलेगा, देश सुनेगा।
नमस्कार, स्वागत है आपका VK News में। विशेष अंगों में दर्द, सूजन और तमाम तरह की तकलीफें तो आपने सुनी होंगी, विशेष अंग का टूटना भी सुना होगा, पर मोहम्मद शरीफ के लिए यह सब कोई मायने नहीं रखता। उसने विशेष अंग का इस्तेमाल किसी और चीज के लिए किया, पर किस्मत का खेल देखिए, वो फंस गया। अब हो सकता है कि कुछ लिबरल्स और वामपंथी विचारधारा से जुड़े लोग उसे बेचारा कहकर बचाने की कोशिश भी करें और कह दे कि मोहम्मद शरीफ इतना शरीफ था कि शराफत के साथ उसने विशेष अंग का इस्तेमाल तस्करी के लिए किया। जी हाँ, तस्करी। कभी सोना तो कभी चांदी, कभी अफीम गांजा की तस्करी की खबरें सामने आती रहती है। तस्कर काफी जुगाड़ी भी होते हैं, लेकिन अंत में होता यही है कि उनके जुगाड़ कुछ काम नहीं आते और इस बार भी ऐसा ही कुछ हुआ। दरअसल केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल ने सोमवार को इम्फाल एयरपोर्ट पर पेट में सोने का पेस्ट रखकर ले जा रहे एक व्यक्ति को हिरासत में लिया। इस बंदे ने ऐसी जगह से शरीर में सोना डाला था कि आप सोच भी नहीं सकते। उसने अपने मलाशय में सोना छिपा लिया था, जिसकी एक्सरे रिपोर्ट भी सामने आई है और इस तस्वीर में आप साफ देख सकते हैं कि सोना कहां पर रखा गया है। इंडिया टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक इस व्यक्ति ने करीब 900 ग्राम सोने का पेस्ट बनाया और फिर उसे अपने मलाशय में छिपा लिया। इस सोने की कीमत करीब 42 लाख रुपए बताई जा रही है। जानकारी के मुताबिक बंदा इम्फाल से दिल्ली की ओर जा रहा था और सोने की यह तस्करी दिल्ली में की जानी थी। एयरपोर्ट सिक्योरिटी को उसकी हरकतों के कारण उस पर शक हुआ। शक के आधार पर उसे जांच के लिए ले जाया गया। जांच के नाम से ही उसके विशेष अंग में सुगबुगाहट होना तय था। वो काफी डरा हुआ भी था। जांच हुई, उसके पास जो सामान था उसमें तो कुछ नहीं मिला। जब उसका एक्सरे करवाया गया तो सारी सच्चाई सामने आ गई। एक्सरे में जांचकर्ताओं को दिखा तो वो भी शॉक करने वाला था, क्योंकि उसने मलाशय में करीब 908 ग्राम सोना डाला हुआ था। उसने इसका पेस्ट बनाया, फिर उसे 4 हिस्से में बांटकर उसके पैकेट बनाए ताकि छिपाने में से आसानी हो। इसके बाद उसने इसे मलाशय में छिपा लिया। बाद में उसने बताया कि काफी मुश्किल से उसने नीचे के रास्ते अपने मलाशय में सोने का पेस्ट डाला था। उसके दर्द का एहसास लिब्रांडो को शायद जरूर हो। खैर, पूछताछ हुई तो पता चला कि मोहम्मद शरीफ keral के kojhikod का रहने वाला है। बता दें कि इम्फाल में बीते कुछ टाइम पहले भी एक अज्ञात वाहन से करीब 43 किलो सोना पकड़ा गया था। फिलहाल पुलिस शरीफ के जरिए पूरे गिरोह तक पहुंचने की तैयारी में है और जल्द ही उनको भी सलाखों के पीछे डाल दिया जाएगा। इस रिपोर्ट में बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए बने रहिए VK News के साथ। नमस्कार।
ये है ड्रीम मीडिया नेटवर्क और आप देख रहे हैं देश का पहला 24/7 डिजिटल न्यूज चैनल।